तो मूवी के स्टार्ट होते ही हमें एक गाँव दिखाया जाता है, जहाँ के लोग हँसी खुशी अपनी ज़िंदगी गुजार रहे थे। उसी गाँव में रहने वाला एक लड़का भी हमें दिखाया जाता है, जिसका नाम Thorfinn होता है। Thorfinn उसी गाँव में रहने वाली एक लड़की को बहुत ज़्यादा पसंद किया करता था। फिर एक दिन वो उसी लड़की से मिलने के लिए कैटल एरिया में जाता है, जहाँ पर वो दोनों बहुत सा टाइम साथ गुजारते हैं। सीन चेंज होकर शिफ्ट होता है Thorfinn के छोटे भाई पर, जो फ्रूट्स इकट्ठा करने के लिए जंगल में घूम रहा था। लेकिन तभी वहाँ पर उसकी नज़र एक अजीब सी आदमी पर पड़ती है, जो कि उस टाइम फ्लोट बजा रहा था। अब Thorfinn का भाई उस आदमी को देखते हुए उसके पास जाता है। तभी हम नोटिस करते हैं कि वो आदमी किसी इंसान जैसा नहीं दिख रहा था, क्योंकि उसके दांत बिल्कुल किसी वुल्फ जैसी थी। और तो और उस आदमी का नाम भी वुल्फ स्टैन था। अभी वो बच्चा यानी Thorfinn का भाई वुल्फ स्टैन से बातें कर ही रहा होता है कि तभी अचानक से जंगल से बहुत सारे werewolves आ जाते हैं, जिन्हें देखकर वो बच्चा बहुत ज्यादा डर जाता है और उसके होश उड़ जाते हैं, क्योंकि उसकी मौत उसकी बिल्कुल सामने होती है। अब अचानक वुल्फ स्टैन अपने दांतों को बाहर निकालता है और यहाँ पर हमें नहीं दिखाया जाता कि क्या हुआ। बस हम Thorfinn के भाई की चिल्लाने की आवाजें ही सुन पाते हैं और उसकी टोकरी नीचे गिर जाती है। अब उसके चिल्लाने की आवाज Thorfinn भी सुन लेता है, लेकिन अब क्योंकि वो अपने फ्रेंड के साथ होता है इसीलिए वो इस पर ज्यादा ध्यान नहीं देता। इतनी ही देर में बहुत सारे werewolves उस गांव में घुसने लगते हैं। वो पूरे गांव पर अटैक कर देते हैं और एक एक करके सभी लोगों को मारने लगते हैं। वो werewolves उस एरिया में भी घुस जाते हैं जहाँ पर Thorfinn और उसकी फ्रेंड थी। अब Thorfinn उन्हें देखकर खुद तो छुप जाता है, लेकिन उसकी फ्रेंड वहीं पर ही रह जाती है, जिसकी वजह से वेयरवुल्फ उसकी फ्रेंड को जान से मार डालते हैं। इसके बाद Thorfinn कैटल एरिया से बाहर आता है और अपने भाई को आवाजें लगाने लगता है, लेकिन उसे अपना भाई कहीं भी दिखाई नहीं दे रहा था, क्योंकि जैसा कि हम जानते हैं कि थोड़े टाइम पहले ही कुछ werewolves ने उसे मार डाला है। यहाँ पर Thorfinn भी देखता है कि बहुत सारे werewolves गांव पर हमला कर रहे हैं। उन्होंने पूरे गांव में तबाही मचा दी है, हर तरफ अफरा तफरी मची हुई है। इसीलिए Thorfinn अपनी जान बचाकर एक जगह पर छुप जाता है। इसके बाद Thorfinn भागकर जल्दी से घर के अंदर जाता है, जहाँ पर वो देखता है कि उसके फादर बहुत ज्यादा इंजर्ड हालत में वहाँ पर पड़े हुए हैं। तब Thorfinn के फादर उसे वहाँ से भाग जाने के लिए बोलते हैं, क्योंकि यहाँ पर बहुत खतरा है। लेकिन इतनी ही देर में वहाँ पर एक werewolf आ जाता है, जिसे देखते ही फौरन Thorfinn एक जगह पर छुप जाता है। अब वो werewolf उसके फादर को जान से मार डालता है। अपने फादर को अपनी आंखों के सामने मरता हुआ देखकर Thorfinn काफी दुखी होता है और काफी घबराया होता है और वो डरते हुए वहाँ से भागकर बाहर आ जाता है। लेकिन तभी अचानक से वो नीचे गिरकर बेहोश हो जाता है। जब Thorfinn को होश आता है तो उसके सामने गांव का चीफ और एक चर्च के फादर होते हैं और वो Thorfinn को बताते हैं कि अब तुम बिल्कुल अकेले रह गए हो, क्योंकि तुम्हारी पूरी फैमिली को werewolves ने मार डाला है और सिर्फ तुम्हारी फैमिली को ही नहीं, गांव के आधे से ज्यादा लोगों को मार दिया है और हमें बेहद अफसोस है कि हमारा सबका एक जैसा ही नुकसान हुआ है, यानी कि हमने अपनी फैमिलीज को खो दिया। नेक्स्ट सीन में हमें चीफ अपने घर में दिखाए जाते हैं, लेकिन तभी उनके पास चार बहादुर आदमी आते हैं और इन चारों को चीफ ने ही बुलाया था क्योंकि ये वॉरियर्स थे। उनमें सीनियर आदमी का नाम हॉल था और बाकी उसके साथी थे। अब यहाँ पर चीफ उन चारों को एक टास्क देते हैं कि वो जंगल पर बने गांव के किंग को जाकर ये मैसेज दें कि हमारे गांव पर वुल्फ्स ने अटैक कर दिया है, हम हेल्पलेस हैं, हमें आपकी मदद की जरूरत है। चीफ उनको ये भी बताते हैं कि ये जंगल इतना ज्यादा खतरनाक है कि उसको पार करना आसान नहीं है, क्योंकि जो भी वहाँ पर जाता है वो जिंदा बचकर वापस नहीं आता और मारा जाता है। लेकिन अब क्योंकि वो उस एरिया के सबसे ज्यादा बहादुर इंसान थे, इसीलिए वो इस बात से नहीं डरते। अभी वो लोग अपने मिशन के लिए जाने ही लगते हैं कि Thorfinn वहाँ पर आ जाता है और कहता है कि मैं भी आपके साथ जाना चाहता हूँ क्योंकि मैं उस जंगल के हर एक रास्ते को जानता हूँ और एक बार मैं अपने फादर के साथ भी वहाँ पर गया था। तब वो लोग उसे अपने साथ ले जाने के लिए एग्री हो जाते हैं। इसके बाद चीफ Thorfinn को एक एक्स देकर कहता है कि ये तुम्हारे फादर का था। इसके बाद ये लोग अपने मिशन पर जाने के लिए आगे बढ़ते हैं, जहाँ पर इनका एक और साथी भी इन्हें ज्वाइन कर लेता है। इसके बाद ये लोग अपनी मंजिल पर जाने के लिए अपने सफर पर निकल पड़ते हैं। अब चलते चलते वो उसी जंगल में पहुंच जाते हैं जहां से उन्हें गुजर कर जाना था। आगे जाने पर उन्हें एक बच्चे की डेड बॉडी वहां पर दिखाई देती है जो कि ट्री से लटकी हुई थी। उस डेड बॉडी का बहुत ही बुरा हाल था क्योंकि उसके जिस्म से सारा मांस गायब था। अब Thorfinn उस डेड बॉडी को गौर से देखता है, तब उसे पता चल जाता है कि ये उसके भाई की डेड बॉडी है, जिसे देखकर Thorfinn बहुत ज्यादा पैनिक कर जाता है और उसे वॉमिट्स होने लगती है। इसके बाद ये लोग फिर से अपने सफर पर आगे बढ़ जाते हैं। अब इसी तरह चलते चलते उन्हें रात हो जाती है, इसीलिए वो लोग आग जलाकर वहीं पर बैठ जाते हैं रात गुजारने के लिए, जहां वो सभी आपस में बातें करने लगते हैं, एक दूसरे को अपने अपने बारे में बताने लगते हैं। अब कुछ टाइम बाद बाकी सब तो सो जाते हैं, लेकिन हॉल जाग रहा था, उसे नींद नहीं आ रही थी। तभी Thorfinn को एक नाइटमेयर आता है जिसकी वजह से उसकी आंख खुल जाती है। इसके बाद वो हॉल के पास बैठकर उसे बातें करने लगता है, लेकिन तभी अचानक से उन्हें फ्लूट बजने की आवाज सुनाई देती है। तब वो दोनों जल्दी से उठते हैं और चेक करने के लिए जाते हैं, लेकिन आगे जाकर वो देखते हैं कि वहाँ पर तो वुल्फ स्टैन बैठा हुआ है और वही था जो फ्लूट को बजा रहा था। और तभी अचानक से वो अपने बाकी साथियों यानी Werewolves को भी वहाँ पर बुला लेता है, जो कि हॉल और Thorfinn पर हमला कर देते हैं। अब इस हलचल की वजह से बाकियों की भी आंख खुल जाती है और वो सभी werewolf से लड़ने लगते हैं, उनका मुकाबला करते हैं। अब जो दूसरा सीनियर वॉरियर होता है वो बहुत सारे werewolves को मार भी डालता है, लेकिन इसी बीच वो सारे werewolves एक दूसरे वॉरियर को मार डालते हैं। इसके बाद वो werewolves दो वॉरियर को उठाकर अपने साथ ले जाते हैं। वो उन्हें सीधा एक केव में लेकर जाते हैं। यहाँ पर वुल्फ स्टैन एक वॉरियर को कहता है कि तुम भी हमारे साथ शामिल हो जाओ, हमारे जैसे बन जाओ, यानी कि मैं भी तुम्हें werewolf बना देता हूँ, जिससे कि तुम्हारी भी जान बच जाएगी। अब क्योंकि वो मरना तो नहीं चाहता था, इसीलिए वो इस ऑफर को एक्सेप्ट कर लेता है। अब वुल्फ स्टैन ऐसा ही करता है जैसा उसने कहा था, वो उसे काट लेता है और उसे भी werewolf बना देता है। उधर हॉल कहता है कि अब हमें यहाँ से जाना चाहिए, जिस पर Thorfinn जवाब देता है कि मैं बाकी के दो वॉरियर्स को लिए बगैर यहाँ से नहीं जाऊँगा। ये कहकर Thorfinn अकेला ही उन्हें ढूँढने के लिए चला जाता है। फिर कुछ टाइम के बाद उन्हें ढूंढते हुए वो एक केव में जा पहुँचता है, जहाँ पर सारे Werewolf सोए हुए थे। फिर Thorfinn को अपना एक वॉरियर साथी मिल जाता है। वो उसके हाथ खोलता है और उसे वहाँ से ले जाने लगता है। साथ साथ वो एक Werewolf को एक्स से मारता भी है, लेकिन आवाज़ सुनकर सारे Werewolf जाग जाते हैं, जिनमें उनका एक साथी भी शामिल था, जिसे वुल्फस्टैन ने Werewolf बनाया था। अब उनका वो साथी भी उन पर हमला करने के लिए आगे बढ़ता है, लेकिन Thorfinn अपने साथी को लेकर उस केव से बाहर आने में कामयाब हो जाता है। अब वो सीनियर वॉरियर बहुत ज़्यादा इंजर्ड था, इसीलिए हॉल कहता है कि हमें इस वॉरियर को यहीं पर छोड़कर आगे बढ़ना चाहिए। तब दूसरा वॉरियर कहता है कि नहीं, ये फैसला ठीक नहीं होगा, हमें इसे भी अपने साथ ले जाना होगा। तब वो लोग अपने उस जख्मी साथी को सहारा देकर आगे बढ़ते हैं। अब चलते चलते उन्हें काफी टाइम हो जाता है और फिर वो एक घर के पास पहुँचते हैं। वहाँ पर वो एक आदमी और एक औरत को देखते हैं जो दोनों हस्बैंड वाइफ थे। इसके बाद ये लोग उस कपल से हेल्प मांगते हैं। अब पहले तो वो आदमी उनकी मदद करने से इनकार कर देता है, लेकिन फिर उनके काफी इंसिस्ट करने पर वो मान जाता है। वो कहता है कि मेरी वाइफ तुम्हारे साथी की इंजरी को ठीक कर देगी, क्योंकि ये बहुत सारी रेमेडीज को जानती है। इसके बाद वो दोनों हस्बैंड वाइफ उन्हें घर के अंदर ले जाते हैं। घर के अंदर जाने के बाद हॉल और वो आदमी हथियारों की धारों को तेज करने के लिए चले जाते हैं और वो औरत उन बाकी वॉरियर्स को खाना देती है, लेकिन खाने में तो जहर था जिसे खाकर एक वॉरियर तड़पने लगता है। उधर वो आदमी जो हॉल के साथ गया होता है वो अभी हॉल से लड़ने लगता है और वो उसे बहुत ज्यादा इंजर्ड कर देता है, लेकिन हॉल क्योंकि उसे ज्यादा पावरफुल था इसीलिए वो उसे पकड़ लेता है और उसे जान से मार डालता है। बाहर Thorfinn को एक सीक्रेट रास्ता नजर आता है जो कि असल में एक दरवाजा था। तब उसे खोलने पर वहाँ उसे कुछ आदमी नजर आते हैं जो कि काफी इंजर्ड थे और उन्हें बांधा गया था। उधर वो वॉरियर तड़प रहा होता है जहर की वजह से, लेकिन तभी उसकी चेस्ट पर आकर दो एरो घुस जाते हैं और वो एरो वुल्फस्टैन चला रहा था। फिर वो सीनियर वॉरियर को भी एक एरो से मारकर उसे इंजर्ड कर देता है। अब उनके वो दोनों वॉरियर साथी मारे जाते हैं और हॉल जो कि बहुत ज्यादा इंजर्ड था, और इतनी ही देर में वहाँ पर बहुत सारे Werewolves आ जाते हैं जो Thorfinn और हॉल पर हमला कर देते हैं। वो दोनों काफी बहादुरी से काफी देर तक उनसे लड़ते रहते हैं और दो Werewolves को वो जान से मारने में कामयाब भी हो जाते हैं। उन्हें मारने के बाद वो दोनों वहाँ से भागने लगते हैं, लेकिन तभी अचानक से वुल्फस्टैन हॉल पर एरो मारकर उसे बहुत ज्यादा इंजर्ड कर देता है। ये देखकर Thorfinn काफी घबरा जाता है और चिल्लाने लगता है। अब हॉल Thorfinn को कहता है कि प्लीज तुम यहाँ से भाग जाओ अपनी जान बचाकर, क्योंकि मैं तो बहुत ज्यादा जख्मी हो गया हूँ और वैसे भी थोड़ी देर के बाद मैंने मर ही जाना है। तब Thorfinn हॉल की ये बात मान लेता है और वहाँ से भाग जाता है। उसके जाने के बाद वुल्फस्टैन हॉल पर बहुत सारे एरोस चलाता है। भागते भागते Thorfinn के सामने रॉक्स आ जाती हैं और वो उन चट्टानों पर चढ़ना शुरू कर देता है। कभी गिरते कभी संभलते वो किसी न किसी तरह करके चट्टान के ऊपर पहुँच जाता है। अब उसकी आंखों के बिल्कुल सामने एक कैसल था जो कि उसी किंग का था, यानी जिसके पास चीफ ने उन्हें भेजा था। अब Thorfinn उस कैसल के अंदर जाता है जो कि बिल्कुल वीरान था और वहाँ पर कुछ werewolves भी थे जो कि उसे छुप छुप कर देख रहे थे। आगे जाने पर Thorfinn वहाँ पर वुल्फस्टैन को देखता है। वो Thorfinn को देखकर हंसता है और कहता है कि आगे तुम, किंग तुम्हारा ही वेट कर रहा है, जल्दी करो और छत पर जाओ। अब Thorfinn आगे बढ़कर सीढ़ियाँ चढ़ने लगता है, लेकिन उन सीढ़ियों पर भी werewolves बैठे हुए थे। अब Thorfinn छत पर जाता है जहाँ पर वो किंग को पाता है। अब यहाँ पर हमें ये बात रिवील होती है कि ये सबके पीछे किंग का हाथ है। वो सारे werewolves किंग के ही साथी हैं जिन्हें किंग ने अपने महल में रखा हुआ है। इसके बाद किंग Thorfinn को नीचे बेसमेंट में ले जाता है जहाँ पर हॉल जख्मी हालत में बंधा हुआ था। मतलब ये कि इतना इंजर्ड होने के बावजूद भी वो भी जिंदा था। अब यहाँ पर एक और सीक्रेट रिवील होता है और वो ये कि हॉल असल में किंग का ही बेटा है, लेकिन अपने फादर की इन्हीं चीप हरकतों की वजह से वो घर छोड़कर चला गया था। वो अपने फादर के अगेंस्ट था, इसीलिए उसने अपने फादर से बगावत का ऐलान कर दिया और इसीलिए वो अब तक उन werewolves को मारता आ रहा था एक वॉरियर बन के। अब यहाँ पर वुल्फस्टैन Thorfinn को भी वही ऑफर देता है कि तुम भी हम जैसे यानी werewolf बन जाओ या फिर मर जाओ। अब Thorfinn खुद को जिंदा रखने के लिए उन लोगों जैसा बनने के लिए एग्री हो जाता है, लेकिन हॉल उसे ऐसा करने से मना करता है, जिस बात पर किंग अपने ही बेटे यानी हॉल की मुंह में तलवार घुसा कर उसे जान से मार डालता है। इसके बाद वुल्फस्टैन Thorfinn को काट कर उसे अपने जैसा ही यानी werewolf बना देता है। अब Thorfinn उठता है और हॉल की मुंह से तलवार निकालता है। वो उस तलवार से वुल्फस्टैन का हाथ काट देता है। इसके बाद वो छत पर वहाँ जाता है जहाँ पर किंग खड़ा था। अब वुल्फस्टैन भी उसके पीछे पीछे जाता है, लेकिन यहाँ पर Thorfinn उसे जान से मार डालता है, यानी अभी वो इंसान ही था। इसके बाद werewolf Thorfinn पर अटैक कर देती है, लेकिन काफी टाइम तक लड़ने के बाद Thorfinn बहुत सारे werewolves को मार डालता है। लेकिन तभी अचानक से वहाँ पर दो बड़े बड़े खतरनाक werewolves पीछे से आ जाते हैं जो Thorfinn को पकड़ लेते हैं और उसे बेसमेंट में ले जाते हैं, जहाँ पर किंग Thorfinn को मार मार कर उसका बुरा हाल कर देता है। लेकिन तभी Thorfinn उठता है और वो किंग को काट कर उसे भी werewolf बना देता है, यानी कि अब किंग भी एक werewolf बन गया था। इसके बाद Thorfinn हिम्मत करता है और बचे हुए werewolves को भी मार डालता है। इसके बाद वो किंग का गला काट कर उसका सर अपने हाथ में पकड़कर बाहर निकलता है। फिर वो कैसल की तरफ देखता है जहाँ पर अब कोई भी नहीं था, क्योंकि उसने सारे werewolves को मार दिया था। अगले सीन में Thorfinn किंग के सर को अपने गांव लेकर पहुंच जाता है, जहां पर वो चीफ को भी बताता है कि मैंने सारे werewolves को मार दिया है और वो चीफ के सामने तलवार फेंकते हुए कहता है कि बस एक आखिरी werewolf बचा है और वो werewolf कोई और नहीं बल्कि मैं हूँ। और तभी चीफ तलवार उठाकर Thorfinn का गला काट कर उसकी बॉडी से अलग कर देता है। फिर वो वहाँ पर नारे लगाने लगता है कि Thorfinn हमारा हीरो है। वहाँ मौजूद सारे लोग भी ये नारा लगाने लगते हैं कि Thorfinn हमारा हीरो है। इसी सीन के साथ ही ये मूवी यहीं पर एंड हो जाती है। Thank you for watching.